Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों आज मैं टूर्नामेंट के बारे में बताने जा रही हूँ। दोस्तों टूर्नामेंट का ये पार्ट वन वीडियो है, इसमें मैं टूर्नामेंट के बेसिक जानकारी दूंगी और कितनी प्रकार के होते हैं और उनमें भी कितने प्रकार के होते हैं उन सब के बारे में बेसिक नॉलेज दूंगी। ये टूर्नामेंट का पार्ट वन वीडियो है दोस्तों, और इन सब के एक एक पार्ट के बारे में पूरी डिटेल में कई पार्ट में डिवाइड करके मैं टूर्नामेंट के बारे में फुल डिटेल में बताऊंगी। दोस्तों दोस्तों एक बार जो आप मेरे वीडियो को, टूर्नामेंट के वीडियो को देख लेंगे, उसके बाद आपको टूर्नामेंट में कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, आपको किसी अन्य वीडियो को देखने की आवश्यकता नहीं होगी, आप किसी भी क्वेश्चंस के जवाब बहुत ही जल्द आसानी से दे लेंगे। बस दोस्तों आप वीडियो को देखते रहिए। ये पार्ट वन है, इसमें बस बेसिक जानकारी हम देंगे। इससे भी कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, प्रकार कितने प्रकार के होते हैं, किसको क्या बोलते हैं। इस वीडियो में यही आपकी बेसिक जानकारी होगी। दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा एंड दोस्तों पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही वीडियो आगे पाने के लिए। दोस्तों चलिए जानते हैं टूर्नामेंट क्या है। दोस्तों टूर्नामेंट का मतलब होता है स्पर्धा यानी प्रतियोगिता, दो टीमों के मध्य या दो खिलाड़ियों के मध्य, यही तो टूर्नामेंट है, यही प्रतियोगिता है। तो दोस्तों टूर्नामेंट जो है वो विभिन्न टीमों के मध्य कई दौरों में खेली जाने वाली प्रतियोगिता एक निश्चित प्लेस, डेट, टाइम पर खेला जाता है। यानी कई टीमों के मध्य कई दौरों में प्रतियोगिता होती है और एक निश्चित उसके लिए प्लेस यानी जगह होता है, एक निश्चित डेट होता है, एक निश्चित टाइम पर फिक्स जगह पर खेला जाता है। इसके अंतर्गत क्रमवार कई चक्रों में प्रतियोगिताएं हैं, जैसे कई राउंड होते हैं और जो अंतिम राउंड में जीतती है, जो टीम अंतिम राउंड में जीतती है वह विजयी घोषित होती है। दोस्तों ध्यान देने वाली बात एक और है कि ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आयोजन समिति यानी जो समिति आयोजन करवाती है टूर्नामेंट को, तो आयोजन समिति जो है टूर्नामेंट को आयोजन करने से पहले ही यह तय कर लेती है कि टूर्नामेंट में प्रतियोगिता के लिए टूर्नामेंट के चार प्रकारों में से कौन सा प्रकार अपनाया जाएगा। इसका निर्णय आयोजन समिति टूर्नामेंट आयोजित करने से पहले ही कर लेती है। तो इसको आप विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा।
दोस्तों अब बात करते हैं टूर्नामेंट के प्रकार। दोस्तों टूर्नामेंट चार प्रकार के होते हैं, जैसा कि दोस्तों आप सब जानते होंगे। टूर्नामेंट चार प्रकार के कौन-कौन से होते हैं? तो पहला है नॉकआउट या एलिमिनेशन। नॉकआउट या एलिमिनेशन टूर्नामेंट को नॉकआउट या एलिमिनेशन या सडन डेथ या ओलंपिक सिस्टम या पेनिट्रेशन आदि नामों के से जाना जाता है। तो दोस्तों ये तो क्वेश्चन बना सकता है कि पेनिट्रेशन या नॉकआउट को और किस नाम से जाना जाता है, जैसे Olympic system, penetration, sudden death. तो ये सब भी आपको बेसिक बेसिक चीजें जानना बहुत आवश्यक है। और दूसरा प्रकार है टूर्नामेंट का लीग टूर्नामेंट यानी राउंड रॉबिन टूर्नामेंट। दोस्तों लीग और राउंड रॉबिन में कंफ्यूज मत होइएगा, लीग टूर्नामेंट को ही राउंड रॉबिन टूर्नामेंट कहते हैं। इस सबको बेसिक रूप से ध्यान रखिएगा दोस्तों। और लीग टूर्नामेंट को एक और नाम से जाना जाता है बर्गर सिस्टम। तो कई बार पूछा जाता है कि बर्गर सिस्टम किस टूर्नामेंट को कहा जाता है, तो लीग टूर्नामेंट या राउंड रॉबिन टूर्नामेंट को। इन सब के बारे में डिटेल में आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा दोस्तों। एंड तीसरा प्रकार है टूर्नामेंट का कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट, यानी कि ये बहुत टूर्नामेंट ये नॉकआउट लीग आउट को कंबाइन करके आयोजित किया जाता है। और चौथा प्रकार है चैलेंज टूर्नामेंट, ये आपके एकल खेलों में खेला जाता है। दोस्तों ये था आपका टूर्नामेंट के चार प्रकार। इन चारों प्रकारों के अंदर कौन-कौन से टूर्नामेंट आते हैं अब इसको देखते हैं। दोस्तों नॉकआउट टूर्नामेंट भी चार प्रकार का होता है। कौन-कौन से होते हैं चार प्रकार? तो इसमें होता है सिंगल नॉकआउट या सिंगल एलिमिनेशन टूर्नामेंट। दोस्तों सिंगल नॉकआउट जो होता है इसमें एक बार जो टीम मैच हार जाती है वह प्रतियोगिता से बाहर हो जाती है। विजेता जो है एक भी मैच पराजित नहीं होता है। एंड नॉकआउट टूर्नामेंट का दूसरा प्रकार है सांत्वना टूर्नामेंट, या इसको कंसोलेशन टूर्नामेंट भी बोला जाता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, सांत्वना टूर्नामेंट में कि जो ना सिंगल नॉकआउट टूर्नामेंट में हारी हुई टीमें होती हैं उनको सांत्वना दिया जाता है। सांत्वना देते हुए कहा जाता है कि तुमको पुनः खेलने का मौका दिया जाएगा, यानी उन्हें अपने कौशल का प्रदर्शन करने का एक और अतिरिक्त मौका प्रदान किया जाता है। ये सांत्वना टूर्नामेंट भी प्रकार वन, प्रकार टू दो प्रकार का होता है। एंड नॉकआउट टूर्नामेंट का तीसरा प्रकार है डबल नॉकआउट। दोस्तों डबल नॉकआउट यानी कि प्रत्येक टीम दो बार पराजित होने पर ही टूर्नामेंट से बाहर होगी।
यानी सिंगल नॉकआउट विजेता को डबल नॉकआउट में क्या होता है कि सिंगल नॉकआउट का जो विजेता टीम होता है उसको वास्तविक विजेता तय करने के लिए कंसोलेशन विजेता, कंसोलेशन टूर्नामेंट के विजेता के साथ सिंगल नॉकआउट के विजेता को खेलना पड़ता है। उसमें जो विजयी होता है उसको वास्तविक विजेता घोषित किया जाता है। तो ये था नॉकआउट विजेता का तीसरा प्रकार। और नॉकआउट टूर्नामेंट के चौथा प्रकार है Bagnall Wild elimination tournament. Bagnall Wild elimination tournament को दोस्तों मूलर एड्रेसन प्लेबैक मेथड भी कहा जाता है। तो कई बार ये क्वेश्चन पूछता है दोस्तों, कई बार कंफ्यूज रहते हैं कि मूलर एड्रेसन प्लेबैक मेथड किसको कहा जाता है, तो बैगनाल वाइल्ड एलिमिनेशन टूर्नामेंट को। बैगनाल वाइल्ड एलिमिनेशन टूर्नामेंट होता क्या है दोस्तों, इसमें सिंगल नॉकआउट का ये मॉडिफिकेशन रूप होता है, यानी सिंगल नॉकआउट का ही बार बार प्रयोग किया जाता है। इसमें कैसे आप समझ जाएंगे। इसमें प्रथम तीन स्थानों का निर्णय निर्धारण किया जाता है। प्रथम स्थान का निर्धारण कैसे किया जाता है, जब सिंगल नॉकआउट में जो विजयी टीम होता है उसी को प्रथम स्थान दिया जाता है। और द्वितीय स्थान के लिए क्या किया जाता है कि जो प्रथम स्थान पर सिंगल नॉकआउट में आया है उससे जितनी टीमें पराजित हुई हैं उनके मध्य लॉटरी पद्धति का प्रयोग करके पुनः नॉकआउट कराया जाता है और इसकी विजयी टीम को द्वितीय स्थान दिया जाता है। एंड तृतीय स्थान देने के लिए दोस्तों जो दूसरा स्थान प्राप्त किया है, यानी फिर द्वितीय स्थान पर आने वाली टीम से जितनी भी टीमें पराजित होती हैं पहले नॉकआउट और दूसरे नॉकआउट को मिलाकर, तो उनके मध्य फिर एक नॉकआउट कराया जाता है। इसकी विजेता को तृतीय स्थान दिया जाता है। तो दोस्तों ये था नॉकआउट टूर्नामेंट के चार प्रकार। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों इन सब के सूत्र क्या होते हैं, बाई निकालने का सूत्र क्या होता है, कैसे आपके राउंड ज्ञात किए जाते हैं, कैसे हाफ में बांटा जाता है, क्या सूत्र होते हैं, इन सब के बारे में पूरे डिटेल में स्टेप बाय स्टेप वीडियो होगा। दोस्तों अब बात करते हैं लीग टूर्नामेंट यानी राउंड रॉबिन टूर्नामेंट, जिसे बर्गर सिस्टम भी बोला जाता है, ये कितने प्रकार का होता है। दोस्तों लीग टूर्नामेंट यानी राउंड रॉबिन टूर्नामेंट दो प्रकार का होता है, single league and double league tournament. दोस्तों लीग टूर्नामेंट लीग टूर्नामेंट में प्रत्येक टीम को अन्य सभी टीमों के साथ खेलने का अवसर दिया जाता है।
यानी ये नॉकआउट के दोषों को दूर करता है और सभी टीमों को अपना कौशल दिखाने का भरपूर अवसर लीग टूर्नामेंट में दिया जाता है। दोस्तों इसमें एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि लीग टूर्नामेंट में फिक्सचर बनाने की कितनी विधियां हैं, तो इसमें तीन विधियां होती हैं, साइकिल, टेबुलर, स्टेयर। तो नेक्स्ट वीडियो में इस सब के बारे में पार्ट बाय पार्ट आपको मिलेगा। एंड एक और क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों कि लीग टूर्नामेंट में अंक देने की कितनी विधियां हैं, तो इसमें तीन विधियां होती हैं, British method, Canadian method and American method. ये था लीग टूर्नामेंट, टूर्नामेंट के दूसरे प्रकार का कितने प्रकार का होता है। अब बात करते हैं तीसरे प्रकार कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट। दोस्तों कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट में क्या होता है कि जहां टीमों की संख्या बहुत अधिक होती है, पहले उन टीमों को छोटे-छोटे समूहों में बांटा जाता है, फिर प्रत्येक समूह में उपस्थित टीमों के मध्य पहले नॉकआउट या पहले लीग आउट या इन दोनों का मिश्रण करके टूर्नामेंट आयोजित किया जाता है। तो एक कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट भी चार प्रकार का होता है। कौन-कौन से? पहला नॉकआउट कम नॉकआउट टूर्नामेंट, दूसरा नॉकआउट कम लीग आउट टूर्नामेंट, तीसरा लीग कम लीग टूर्नामेंट, चौथा लीग कम नॉकआउट टूर्नामेंट। एंड टूर्नामेंट का चौथे प्रकार कौन सा है? चैलेंज टूर्नामेंट। चैलेंज टूर्नामेंट दोस्तों एकल खेलों में आयोजित किया जाता है, जैसे कि बैडमिंटन, टेनिस, टेबल टेनिस, कुश्ती, बॉक्सिंग, जूडो, स्क्वैश। इन सब में एकल खेलों में आपका चैलेंज टूर्नामेंट खेला जाता है। चैलेंज टूर्नामेंट दोस्तों दो प्रकार का होता है, लैडर टाइप सीढ़ी प्रकार और पिरामिड टाइप। अब पिरामिड टाइप भी दो प्रकार का होता है, kings tournament and cobweb tournament. Cobweb tournament को स्पाइडर वेब मेथड भी बोला जाता है। तो दोस्तों ये था आपका टूर्नामेंट कितने प्रकार का होता है एंड उन प्रकारों में भी कितने प्रकार में बांटा गया है। दोस्तों इससे ही तीन चार क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन तो यही पूछेगा कि टूर्नामेंट कितने प्रकार का होता है, तो चार प्रकार का। तो यही पूछेगा कि टूर्नामेंट कौन कौन से चार प्रकार का होता है, ये भी आपको याद रखना जरूरी है। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि नॉकआउट टूर्नामेंट कितने प्रकार का होता है, ये हो सकता है। लीग टूर्नामेंट कितने प्रकार का होता है, कॉम्बिनेशन कितने प्रकार का होता है, चैलेंज कितने प्रकार का होता है, और लीग टूर्नामेंट को बोला क्या जाता है, जैसे burger system. Wagner Weil elimination tournament को क्या बोला जाता है, जैसे मुलर एंडरसन प्लेबैक मेथड। तो ये सारे क्वेश्चंस आपको इस वीडियो से बन सकते हैं। और दोस्तों इन सब के बारे में पार्ट बाय पार्ट डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में आएगा, कई पार्ट में बड़ा बड़ा वीडियो हो जाएगा, बट दोस्तों लेट से ही वीडियो आएगा, लेकिन पूरा परफेक्ट नॉलेज के साथ आएगा। तो दोस्तों आई होप कि ये टूर्नामेंट के प्रकार के बारे में आपको बेसिक नॉलेज बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों ग्रुपों में शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। एंड दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।